दोस्तों नमस्कार ये हैं मागदर्शन फार सिविल सर्विसेज मैं अनुराग्ष वधरी दोस्तों आज की वीडियो में हम साल्व करेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित आरो आरो यानि समिक्षा धिकारी सहायक समिक्षा धिकारी के प्रारंभिक और मुख्य परिक्षा के लिए महत्वपूर तदभव तदसम सब्दों का प्रैक्टिस सेट दोस्तों ये प्रैक्टिस सेट यूपी आरो एरो परिक्षा के साथ यूपी पेसियस मुख्य परिक्षा अधिनस से वाचाय नायोग द्वारा आयोजित बिविन परिक्षाओं लोवर पीसियस और अध्यापक पातरता परिक्षा जैसे टेट और सीटी एटी के लिए बहु आपसे पूछा गया है कि बच्चा सब्द का तत्सम रूप क्या होता है तो आपसन है आपके बच्च बालक वच्च से बाल तो सही उत्तर है दोस्तों बच्चा सब्द जो है ये तदभव है और इसका तत्सम वच्च होता है आपसन सी आपका सही उत्तर है अगला प्रशन देखिए बहुत ही महतपूर है निमलखित में से तदभव सब्द कौन सा है तो तदभव सब्ज दोस्तों ऐसे सब्द होते हैं जो आम बोलचाल या सामाने देशज सब्दों में होते हैं तदसम जो होता है संस्कृत निष्ट सब्द या संस्कृत के समान होते हैं तो इसमें देखिए अगनिपुष्प शलाका और 14 तो सही उत्तर है इसमें 14 जो है ये तत्सम नहीं बलकि तद्भव सब्द है दोस्तों इसका तत्सम चतुर्दस होता है जबकि अगनिपुष्प और सलाका ये सभी तत्सम सब्दों के उधारण है अगला प्रशन है निखित में से तत्सम की द्रिश्ट से शुद्ध सब्द क्या है शाटी का रसी रैन या सर्सो तो सही उत्तर है आपसन ए दोस्तों शाटी का तत्सम सब्द है इसका तद्भव होता है साडी रसी रैन और सर्सो तद्भव सब्द है दोस्तों रसी का तत्सम रज्जु होता है रैन का रजनी और सर्सो का शर्षप होता है अगले प्रशन पर आते हैं दोस्तों बारात का तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर है बारात का तत्सम रूप होता है वरयात्रा अगला प्रशन है मोती का तत्सम रूप क्या है देखें मोती का तत्सम रूप द देखे मिट्टी का तत्सम सब्द क्या है तो सही उत्तर है दोस्तों मिट्टी का तत्सम मृत्टी का होता है याद रखिएगा और दोस्तों यहाँ पर देखे मट्टी का मृत्टी का या मिट्टी यह सभी गलत हैं मिट्टी का तत्सम सब्द मृत्टी का होता है अगला प्रश अगले प्रश्ट पर आते हैं निमलिखित में से एक सब्द तत्सम है देखिए सपूत, सरीश्रिप, सांकल या साज तो सही उत्तर है दोस्तों सरीश्रिप सरीश्रिप तत्सम सब्द है सपूत, सांकल और साज ये तत्भव सब्द है सपूत का तत्सम हो जाएगा सुपुत्र, शांकल का हो जाएगा सरिंखला और साज का संध्या होता है तत्सम रूप अगला प्रश्ण है दोस्तों निमलखित में से तदभो सब्द कौन सा है देखिए जोच्छना, स्रेष्ठी, परिक्षा और घर तो सही उत्तर है आप संडी घर जो होता है ये तदभो सब्द है इसका तदसम ग्रिह होता है जोच्छना, जोच्छना का जोन होता है तदभो सरेष्ठी का सेठ होता है और परिक्षा का तदभो रूप परक होता है अगले प्रश्ण पर आते हैं दोस्तों अखरोट का तदसम रूप क्या है ये बहुत ही महतपूर्ण प्रश्ण है अखरोट अख्रोट के तत्सम क्या होता है आपसन है अक्छवट, अच्छवाट, अक्छोट या अच्छेवट तो सही उत्तर है अक्छोट दोस्तों अक्छोट का तत्सम अक्छोट होता है अगला प्रश्ण है निम्लखित में से तत्सम तद्भो का सही युग्म क्या है देखिए महूक महुआ सही नहीं है अच्छवाट अखाड़ा सही है आद्रक अद्रक ये भी नहीं सही है और इच्छ इक सही नहीं है दोस्तों ये देखिए मधूक का महुआ होता है आद्रक का अद्रक होता है और इच्छु का इक होता है नकी इच्छ का तो सही उत्तर है आपसन B, अक्षवाट इसका जो रूप है अखाड़ा होता है तद्भो रूप तो सही यूग्म आपसन B हो जाएगा अगला प्रश्ण है दोस्तों ने मिलखित में से तत्सम की द्रिष्ट से एक यूग्म अशुद्ध है वो कौन सा है देखिए दिक्षा, परिक्षा, शूकर, बलीवर्द, कपूत, सपूत, वरिष्ट, कनिष्ट तो सही उत्तर हो जाएगा आपसन C, कपूत, सपूत दोस्तों कपूत और सपूत ये तदभव सब्द है न की तत्सम और इसका जो तत्सम होता है वो कौपूत्र और सुपूत्र होता है अगला प्रश्ण है दोस्तों उक्षवास सब्द का तदभव रूप क्या होगा स्वास प्रस्वास उसास या निस्वास तो सही उत्तर है दोस्तों उच्छ्वास का तद्भव जो है वो उसास हो जाएगा आपसन सी अगला प्रश्वास आपसे पूछा गया है कि निम्लखित में से तद्भव तद्भव का सही युग कौन सा है देखें लोहकार लोहार ये सही नहीं है लक्ष का लाख ये भी सही नहीं है और घट का रहट ये आपका सही है मिष्ट का मीठा सही नहीं है तो इसको आप सही कैसे करेंगे दोस्तों देखिए लोहकार का होता है लोहार न की लोहकार का लक्ष का लाख होता है इसमें लक्ष ऐसे लिखा जाएगा तब लाख होगा और मिष्ट नहीं बलकि मिष्ट होता है दोस्तों ऐसे मिष्ठ मिष्ठ जब आप लिखेंगे तो ये मिष्ठ होगा मीठा का अगला प्रश्ण है दोस्तों वर्तिका का वर्तिका सब्द का तद्भो रूप क्या है तो सही उत्तर है वर्तिका का तत्सम जो होता है दोस्तों वर्तिका एक तत्सम सब्द है इसका तत्भो रूप बत्ती होता है अगला प्रश्ण है गोत्र सब्द का तद्भो रूप क्या होगा तो सही उत्तर क्या हो जाएगा गोत्र का जो तद्भो रूप हो जाएगा गोत्थ हो जाएगा तो सही उत्तर आपसन ए है अगला प्रश्ण है उलाहना सब्द का तद्सम रूप क्या है दोस्तों उलाहना को तत्सम में उपालंब कहते हैं तो सही उत्तर आपका आपसन भी हो जाएगा उपालंब दोस्तों ये उलाहना का तत्सम रूप है अगला प्रश्ण है सिंगहाडा का तत्सम रूप क्या है आपसन है आपके स्रिंगाटक सुघट सिंगहाडा या श्रिंग तो सही उत्तर है श्रिंगाटक दोस्तों सिंहाडा का तत्सम रूप स्रिंग घाटक होता है अगला प्रश्न देखी निम्लिखित में से तत्सम सब्द कौण सा है गुपाल, घर, कपूत या सूत तो सही उत्तर है गुपाल गुपाल यहां पे तत्सम सब्द है जिसका उदभव गुआल होता है घर, कपूत और सूत जो हैं ये तदभो हैं घर का ग्रिह होता है तदसम कपूत का कुपूत्र और सूत का सूत्र होता है तदसम रूप अगला प्रश्न दोस्तों भभूत का तदसम सब्द क्या है तो सही उत्तर है भभूत का जो तदसम सब्द होता है वो है विभूती अगला प्रश्ण है अधो लिखित में से तदभव सब्द कौन सा है आपको बताना है प्रत्य भिग्यान, परिधान, पिटक और पिटारा तो सही उत्तर है दोस्तों पिटारा सब्द जो है ये तदभव है जबकि प्रत्य भिग्यान, परिधान और पिटक ये दोस्तों ये तत्सम रूप है प्रत्य भीज्ञान का जो तद्भव होता है पहचान होता है और परिधान का तद्भव पहनना होता है अगला प्रश्ण है निम्र्खित में से तत्सम सब्द कौन सा है दही, जीड, गयंद या गाहक तो इसमें से आपको तत्सम या संस्कृत निष्ट सब्द बताना है तो सही उत्तर है जीड, दोस्तों जीड सब्द जो है ये तत्सम सब्द है दही का दधी होता है तत्सम, गयंद का जो है दोस्तों हाथी का परिया है और गाहक का जो है ये तत्सम ग्राहक होता है तो सही उत तरहे दोस्तों अगहन का तत्सम रूप अग्रहायड होता है आपसन ए आपका सही उत्तर है अग्रहायड जो है ये अगहन का तत्सम रूप है अगहन एक महीना भी होता है अगला प्रश्ण है निम्नखित में से तत्सम सब्द कौन सा है देखिए उच्छाह उजला उल्लू य तो याद रखेगा ओष्ट जो है ये तत्सम सब्द है अगला प्रशन है दोस्तों परिवा का तत्सम रूप क्या है आपसन है आपके परवा परेवा प्रतिपदा या परिवा तो सही उत्तर है दोस्तों परिवा जो है एक तत्सम सब्द है इसका तत्सम प्रतिपदा होता है आपसन C आपका सही उत्तर हो जाएगा अगले प्रश्ण पर आते हैं देखिए निम्लखित तत्सम तद्भो सब्दों का संगत युग्म क्या है देखिए खरपट खोपड़ी सही नहीं है सक्तु सत्य ये भी नहीं सही है पर्यंक पलंग ये सही है घोटक, घढ़ा सही नहीं है तो इसको आपका ऐसे सही करेंगे आपसन C आपका सही तत्सम तद्भो है और दोस्तों सक्तु का सत्तु होता है घोटक का घोड़ा होता है और करपर का खोपड़ी होता है न की खरपट़ का अगला प्रशन है निम्णखित में से एक तदभो सब्द है आसू, एकत्र, वानर या उच तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों आशू आसू का जो तद्सम रूप होता है वो असरू होता है इसलिए आसू जो है एक तदभो सब्द है अगला प्रश्ण है कपिथ का तद्भव सब्द क्या है कपूर कैथा केला या खजूर तो सही उत्तरापसन भी कैथा कैथा दोस्तों ये कपिथ का तद्भव रूप होता है कपूर का तद्सम करपूर केला का कदली और खजूर का खरजूर होता है अगला प्रश्ण है दोस्तों तदभो चबूतरा का तत्सम रूप क्या है चरवतर चरवूतरा चारवूतरा या चत्वाल तो देखे ये प्रश्ण कठिन है दोस्तों चबूतरा का तत्सम रूप होता है चत्वाल याद रखेगा चबूतरा तद्भो सब्द है इसका तद्भो सब्द है इसका तद्भो सब्द है पूजी नयन मूर्ख और सकुन तो सही उत्तर है पूजी दोस्तों पूजी जो है तद्भो सब्द है इसका तद्भो सब्द है इसका तद्भो सब्द है इसका तद्भो सब्द शकुन होता है अगला प्रश्ण है देखिए बेत का तत्समरूप क्या है आपसन देख लेते हैं दोस्तों आपसन है आपके देखिए वेंत, वेत्र, वेंत्र या वेंत्री तो सही उत्तर है वेत्र देखिए आपसन B आपका सही उत्तर है वेत्र जो है ये बेत का तत्समरूप है अगला प्रिश्न है चना का तत्समरूप क्या है चड़क, चड़ा, चाड़क या चड़ाक तो सही उत्तर है चड़क दोस्तों चना जो होता है उसका तत्समरूप चड़क होता है अगला प्रश्ण है उन का तत्सम रूप क्या है देखिए उन्य उन्य उरण या उन्य तो सही उत्तर है उन्य आप संडी आपका सही उत्तर हो जाएगा उन का तत्सम रूप उन्य होता है अगला प्रश्ण है थाली का तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर आप जानते भी होंगे थाली का तत्सम रूप अस्थाली होता है अगला प्रश्ण है दोस्तों जामुन का तत्सम रूप क्या होता है तो सही उत्तर है जम्बू दोस्तों जम्बू जो है ये जामून का तत्सम रूप है और भारत को प्राचीन काल में जम्बू दीप के नाम से भी जाना जाता है अगला प्रश्न है देखे एक तत्सम सब्द है अनहित विनती डाकनी या अटारी तो इसमें से कौन सा तत्सम सब्द है सही उत्तर हो जाएगा डाकनी दोस्तों डाकनी तत्सम है इसका तत्भव ढायन होता है विनती तत्भव सब्द है वीनती जो है इसका तत्सम होता है अट तो सही उत्तर है 14, 14 तद्भो सब्द है जिसका तद्भो सब्द है जिसका तद्भो चतुर्दस होता है और चतुर्थ एक तद्भो सब्द है और इसका तद्भो चार होता है अगला प्रशन है दोस्तों आप भ्यंतर का तद्भो सब्द क्या है आपको बताना है तो आपसन है आपके अंदर भीतर बाहर या गहरा तो सही उत्तर है आपसन भी भीतर अब भ्यंतर का तत्सम सब्द दोस्तों इसका तत्भो भीतर होता है बाहर और गहरा दोस्तों ये तत्भो सब्द है बाहर का तत्सम बाह होता है और गहरा का गंभीर होता है अगला प्रश्ण है एक तद्भो सब्द है देखे पंजर, पंचाली, पंडित या पंजीरी तो सही उत्तर है पंजीरी दोस्तों पंजीरी जो है ये तद्भो सब्द है पंजर, पंचाली और पंडित ये सभी तत्सम सब्दों के उदाहरण है अगला प्रश्ण है एक तद्भो सब्द है अटल आतूर अतित ही या आजिर तो सही उत्तर है अटल आपसन ए अटल तद्भो सब्द है अटल का तत्सम इस्थिर होता है जबकि आतूर अतित ही और आजिर ये तत्सम सब्दों के उदाहरण है अगला प्रश्ण है दोस्तों बाका का तत्सम सब्द क्या है देखिए तिरियक, वक्र, चाकू या वर्त तो सही उत्तर है वक्र बाका का तत्सम वक्र होता है तिरियक तत्सम सब्द है और इसका तद्भव तिर्चा होता है अगला प्रश्ण है निमलखे सब्दों में से कौन सा सब्द तत्सम नहीं है पतन, पंसारी, पिटक या प्रहार तो सही उत्तर है पंसारी पंसारी ये तत्भव सब्द है जिसका तत्सम पड़ या शालिक होता है पिटक तत्सम सब्द है जिसका तदभव रोप पिटारा होता है अगला प्रश्ण है इनमें से तदभव तत्सम का एक सही युग्म कौन सा है आपको बताना है तो यहाँ पर देखे दोस्तों देखे कौडी कपार्दिकी ये आपका सही युग्म नहीं है अपाहिज अपाद हस्त ये आपका सही उत्तर नहीं है ओस अवश्याय ये आपका सही सुमेलन है गेहूं गोहूं सही सुमेलित नहीं है अपाहिज दोस्तों तदभव सब्द है इसका तत्सम अपाद हस्त होता है न की आपाद हस्त कौड़ी तद्भो है इसका तच्ब्ध का परदिका होता है अगला प्रशन है निम्लखित में से कौन सा सब्ध तद्भो है पसीना पक्वान पश्यताप या पुत्र बधु तो सही उत्तर क्या हो जाएगा आप्सण ए पसीना दोस्तों पसीना जो है यह तद्भो सब्द है औ और इसका तत्सम याद रखेगा, प्रस्वेद होता है, पक्वान का तद्भव पक्वान होता है, भशत आप और पुत्रबधू तत्सम सब्द हैं, अगला प्रशना ये देखते हैं दोस्तों, बहुत ही महतपूर है, तत्सम तद्भव का काउन सा एक युगम असुद्ध है, तो इसमें देखते हैं उपाध्याय ओजह सही है, स्रेश्ट सेठ ये आपका जो है दोस्तों सही है, और अगनिष्ट अंगीठा ये आपका सही नहीं है, और आर्दरक अदरक सही है, दोस्तों देखें अगनिष्टी का तत्सम रूप है, जिसका तद्भव अंगीठी होता ह विकल्प सी जो है ये अशुद्ध है अगला प्रश्ण है निम्रखित में से कौन सा सब्द तद्भव नहीं है दुवार, शायंग, गिरिस्ती या पाउ तो सही उत्तर है शायंग दोस्तों सायंग जो है टत्सम सब्द है और इसका तद्भव शाम होता है इसी तरह दुवार, गिरिस्ती और पाउ तद्भव नहीं तो सही उत्तर है या उपसंसी अकेला एकल जो है वो तद्द सम्द है अकेला इसका तद्भव रूप है अगला प्रश्ण है दोस्तों करपट सब्द का तद्भो रूप क्या है तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों करपट का तद्भो रूप कपड़ा हो जाएगा करपट का तद्भो रूप कपड़ा है आप जानते हैं कपाट का तद्भो जोस्तों ये किवाड होता है अगला प्रेश्ण बहुत ही महतपोंड है कठिन है कैवर्थ सब्द का तद्भोरूप क्या है आपसन है आपके मला केवर्थ नाविक या केवल सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों आपसन भी केवर्थ जो है वो कैवर्थ सब्द का तद्भोरूप है अगला प्रेशन और इस प्रेक्टिसेट का आकरी प्रेशन है दोस्तों गिद्र सब्द का तद्भा रूप क्या है आपसन है आपकी गीधना ग्रिध गीधी या गीध तो सही उत्तर है गीध दोस्तों गीध जो है वो ग्रिद्र सब्द का तद्भा रूप है तो ये था आज का practice say तच्त सम तद्भ सब्द मोहतपूर्ण तच्सम तद्भ सब्दों का प्रैक्टिस सेट संख्या 1, जिसमें हमने परिक्षाओं के दृष्टे से मोहतपूर्ण 50 तच्द्भ सब्दों को देखा, जो परिक्षाओं में आया हुए हैं, और आगे भी इनके आने की संभावना है इसका अगला सेट हम कल प्रस्तुत करेंगे हमाई चैनल से जूड़े रहें दोस्तों वीडियो को लाइक करें शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों नमस्कार दोस्तों नमस्कार ये है मागदोशन फार्ट सिविल सर्विशेज मैं अनुराग्श अधरी दोस्तों मागदोशन सामान हिंदी के अंतरगत आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे तो आएए शुरू करते हैं आज का प्रैक्टिस इट महत्पूर तत्सम तद्भव सब्दों का भाग दो दोस्तों आज के वीडियो का जो पहला प्रश्न है इसमें आपसे पूछा गया है कि सुष्ठी देखिए सुष्ठी सब्द का तद्भव रूप क्या है आपको बताना है आपसन है आपके स्रेष्ठी सोट, सुघंद या सुन्डा तो सही उत्तर है दोस्तों सुष्ठी सब्द का जो तद्भव रूप है वो है सोट, सोट का तद्भव होता है सुष्ठी जिसका तद्भव रूप सोट होता है तो आपसन B आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रश्ण है मक्षी का तत्सम रूप क्या है आपसन है आपके मक्षी का माच्छी मक्षी या मक्षी का तो सही उत्तर है मक्षी का तत्सम मक्षी का होता है आपसन D आपका सही उत्तर है अगला प्रशन है दोस्तों हल्दी सब्द का तत्सम रूप क्या है आपको बताना है उत्तर है हरिद्रा याद रखिए हरिद्रा जो है दोस्तों ये हल्दी का तत्सम रूप होता है अगला प्रशन यही है कि हल्दी का तत्सम रूप क्या है तो हल्दी का तत्सम रूप आप जानते हैं हरिद्रा होता है एक बार फिर से यही प्रश्न पूछा है देखिए उत्तर प्रदेश आरो यारो प्रारंभी परिक्षा 2010 और लोवर सबार्डिनेट मुख्य परिक्षा 2009 में यह प्रश्न पूछा गया है हल्दी का तत्सम रूप हरिद्रा होता है अगला प्रश्न है हुलास सब्द का तत्सम रूप क्या है तो याद रखिए हुलास का तत्सम रूप उल्लास होता है हुलास देखिए देखने में तो ऐसे लग रहा है जैसे तत्सम सब्द है लेकिन यह तदभव सब्द है इसका तत तत्सम होता है उल्लास तो महत्वपूंड है दोस्तों हुलास का तत्सम उल्लास होता है अगला प्रश्ण है नारियल सब्द का तत्सम रूप क्या होता है तो सही उत्तर है नारिकेल याद रखिए नारियल का तत्सम नारिकेल होता है दोस्तों नारिकेल और नारिकेल दोनों ह चाहे आप बड़ी E की मात्रा देखें या छोटी E की मात्रा नारी में तो लोकसेवा आयोग द्वारा अपने उतर प्रत्रक में A और C दोनों को दोस्तों इसको शुद्ध माना गया था इसको स्विक्रित किया है तो नारीकेल सही है नारियल का तत्सम रूप अगला प्रश्ण है दोस्तों सींग सब्द का तत्सम रूप क्या है तो सींग का तत्सम रूप होता है स्रिंग देखिए यहां पर यह सही उतर है स्री में देखिए जो आधर यहां नीचे लगाए गया है यह गलत हो जाएगा सही उतर है स्रिंग जो है वो सींग का तत्सम तो पूर्ण देखना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर अगर जो आप स्रिंग जानते हैं लेकिन आप यह नहीं जानते स्रिंग कैसे लिखा जाता है तो आप गलत कर देंगे यहाँ पर स्रिंग जो है वो सिंग का तत्सम रूप हो जाएगा अगला प्रशन आप से पूछा गया है कौन सा सब्द तद्भो है यानि हिंदी या देशच के समान कोयल आश्यर्य उज्जवल और कंटक तो इसमें कोयल दोस्तों यह तद्भो सब्द है और इसका तत्सम कोकिल होता है आश्यर्य तत्सम सब्द है इसका तद्भो जो अचरज होता है उज्वल का तदभव उजाला और कंटक का काटा होता है अगले प्रश्ण पर आते हैं अटालिका का तदभव रूप क्या है तो सही उत्तर अटारी होता है अटालिका जो है ये तत्सम सब्द है इसका तदभव अटारी होता है अगला प्रश्ण है निर्मिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है जल, नगन, तीन या और भ्रमर तो सही उत्तर है तीन देखे तीन जो सब्द है ये तद्भव है इसका तद्सम रूप त्रीडी होता है नगन भ्रमर ये तद्सम है नगन का तद्भव नंगा और भ्रमर का तद्भव रूप भौरा होता है अगले प्रिश्ट पर आते हैं दोस्तों करपर का तदभव रूप क्या है तो यहाँ पर देखें कपूर, कपड़ा, करकट या खपर तो यहाँ पर अगर जो आप देखें दोस्तों को कपूर, कपड़ा और खपर कपूर, कपड़ा और खपर ये तीनों ही तदभव सब्द हैं तो और कपूर का तदसम करपूर, कपड़ा का करपट और खपड़ का खरपर होता है करकट तदसम सब्द है करकट दोस्तों करकट जो है तदसम है इसको केकड़ा कहा जाता है करकट को लेकिन करपर जो है इसका कोई तद्भव रूप नहीं है विकल्पों में तो इसमें ये इश्टार है इसमें कोई भी उत्तरापका सही नहीं है अगला प्रश्ण है रिम्नखित में से कौन तत्सम सब्दों की जोड़ी नहीं है कर्म बिद्या, दधी भात, मत सिम्रिग, ज्यान छेत्र तो देखें यहां पर दोस्तों ये विकल्प B जो है इसमें दधी तो तत्सम है लेकिन भात जो है ये तद्भव है दोस्तों भात तत्भव सब्द है इसका तत्सम भक्त होता है तो इसमें आपसन A, C और D तत्सम सब्दों की जोड़ी है लेकिन B में तत्सम और तत्भवद्वन सब्द हैं इसलिए ये आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रशन पूछा गया है कि कौन सा यूग में तत्सम की द्रिष्टी से असुद्ध है त्रिड दंड, वत्स परक, कपाट एकादस और राजपुत्र और शुकर तो सही उत्तर है आपसन B आपका अशुद्ध है क्योंकि वत्स तो शुद्ध सब्द है लेकिन परक जो है ये परक तत्सम सब्द नहीं है परक का जो तत्सम होता है वो परिक्षा होता है अगला प्रश्ण है करपट का तत्भो रूप कौन सा है तो सही उत्तर है करपट का तत्भो कपड़ा होता है अगला प्रश्ण है चूरन का तत्सम सब्द क्या है तो सही उत्तर है चूड दोस्तों चूरन एक तत्भो सब्द है इसका तत्सम रूप चूड होता है चर्म तत तत्सम है इसका तद्भो रूप चमड़ा होता है चच्छु जो है वो आँख का पर्यायवाची सब्द है अगले प्रश्ण पर आते हैं कौन सा तत्सम सब्द नहीं है देखे इंदु, दिनेश, मनोज और रात तो सही उत्तर है रात रात तत्सम नहीं है क्योंकि ये तत्भो सब्द है और इसका तत्सम रात्री होता है अगला प्रश्ण है दोस्तों तिक्त सब्द का तत्भो क्या है तीता, तीखा, तिक्ता या तिखन तो ये जो आपसन है आपको इसमें से बताना है तिक्त का जो दोस्तों तत्भो रूप क्या होता है तो सही उत्तर है तिक्त का त तदभव रूप दोस्तों ये हो जाएगा देखे आपका तीता सही उत्तर आपसन ए हो जाएगा तीखा सब्द जो है तीखा तदभव सब्द है इसका तदसम तिक्ष्ड होता है तो बहुत ही महत पूर है दोस्तों तदसम जो है तिक्ष्ड का तदभव जो है वो तीता हो जा जो है ये तद्भो सब्द है जबकि कूप, बिद्या और भ्योम ये आपके तत्सम रूप है अगला प्रशन है तत्सम सब्द है देखिए कलिष्ट, कठोर, कठिन या मजबूत तो सही उत्तर है दोस्तों केंद्री, हिंदी, निदेशाला, सिक्छा भी भाग दोरा जो है तत्सम सब्द कोष के उनसार कठोर और कठिन दोनों ही तत्सम रूप है तो देखिए कठोर और कठिन दोनों ही तत्सम रूप है तो और सही वर्तनी कलिष्ट है न की कलिष्ट तो ये इस पेलिंग ही गलत है इसका और मजबूत आपका तत्भो सब्द है लेकिन दोस्तों उचन्याले के आदेश के बाद जारी अंतिम उत्तर पत्रग में बिकल्प B और C दोनों सही माने गए हैं तो तत्सम रूप इसमें कठोर और कठिन दोनों हो जाएंगे अगले प्रिश्ट पर आते हैं दोस्तों धीठ सब्द का तत्सम क्या होगा तो सही उत्तर है ध्रिष्ट जो है वो धीठ का तत्सम होगा धीठ का तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर ध्रिष्ट हो जाएगा अगला प्रिश्ट है तत्सम सब्द का चैन कारना है शेर, बबर सेर, ब्याग्र या बाग तो सही उत्तर है ब्याग्र दोस्तों तत्सम रूप है इसका तत्भव बाग होता है अगला प्रश्ण आपसे पुछा गया है तत्भव शब्द है मानो मनई मनुसिया मानू तो सही उत्तर है मनई तत्भव है जिसका तत्सम रूप मानो होता है जबकि तदभव सब्द मानुस का तत्सम रूप मनुस से होता है दीठी, दीठी का तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर है द्रिष्टी देखिए दोस्तों द्रिष्टी जो है ये जो है दीठी का तत्सम रूप है आपका अगला प्रेशन है मुदरी का तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर मुद्रिका देखिए मुदरी का तत्सम रूप मुद्रिका होता है और अगला प्रेशन है कौन सा तत्सम सब्द है यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है सुसुरुशा, सुन्नर, अपजस या अक्षर तो सही उत्तर है सुसुरुशा आपसन ए आपका सही उत्तर है सुन्नर का सुन्दर, अपजस का अपयश और अक्षर जो लिखा गया है उसका अक्षर होता है तत्सम रोग अब आईए अगले प्रश्ण पर आते हैं दोस्तों बहुत ही महत्पूर्ण प्रश्ण है यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सा सब्द तत्सम है आपका साप, चिन्ह, वीडा या बिश्मे तो सही उत्तर है आपका दोस्तों इसमे कौन सा बिश्मे का अर्थ आश्चर होता है यह तत्सम सब्द है तो बिश्मे जो है यह तत्सम सब्द है साप, चिन्ह और वीडा आपके तद्भा रूप है अगला प्रश्ण है निम्निकित में से कौन सा शब्द तत्सम है मुमुच, बरिष्ठ, अंगुठा या उस्मा तो सही उत्तर है मुमुचु मुमुचु जो है यह तत्सम रूप है बरिष्ठ यहाँ पर देखे इसकी वर्तनी गलत है तो बरिष्ठ नहीं वरिष्ठ होता है और अंगुठा अंगुष्ठा होता है और दोस्तों यहाँ पर अगला प्रश्ण है गधा का तत्सम रूप क्या होता है तो सही उत्तर है गर्दव आपसन D आपका सही उत्तर है गर्दव जो है दोस्तों यह गधा का तत्सम रूप होता है अगला प्रश्ण है प्रिय का तद्भव रूप क्या है तो सही उत्तर है प्रिय का तद्भव रूप जो है ये होता है पिया आपसन ए आपका सही उत्तर है अगला प्रश्ण है निम्खित सब्दों में से कौन सा तत्सम सब्द नहीं है कुसुम, भूशिका, वंस या नेह तो सही उत्तर है नेह जो है ये आपका तद्भव रूप है अगला प्रश्ण है निम्खित में से कौन सा तद्भव शब्द है आपको बताना है पंक, प्रिष्ट, लज्जा और शिला तो सही उत्तर है पंक जो है ये तद्भो सब्द है इसका तद्भो सब्द है इसका तद्भो पक्ष होता है और प्रिष्ट जो है ये तद्भो सब्द है जिसका तद्भो रूप पीठ होता है लज्जा तद्भो लाज होता है अगले प सब्द है पक्ष का तद्भव रूप क्या है तो सही उत्तर है दोस्तों पक्ष का जो तद्भव रूप होता है ये है पंक तो सही उत्तर है पंक अब आईए अगले प्रश्ट पर चलते हैं देखिए निम्नखित में से कौन सा तत्सम सब्द है आपको बताना है सक्कर, सब्टशती, होली और मोती तो इसमें कौन सा दोस्तों आपको बताना है तत्सम सब्द है तो सही उत्तर है शब्टसती, सब्टशती आपका तत्सम रूप है इसका तद्भव सत्थ सही होता है अगला प्रश्ण है निम्रखित में से कौन सा सब्द तदभो है आपको बताना है भ्रमर ब्यागर छीर या कोयल तो सही उत्तर है कोयल आपका दोस्तों कोयल जो है ये आपका तदभो सब्द है कोयल का तदसम रूप कोकिला होता है अगला प्रश्ण हेनल मिल्खित सब्दों में से नया का तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर क्या है दोस्तों नया का तत्सम रूप होता है नब्य आपसन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रश्ण है रे मल्खित में से तत्सम तद्भाव की मेल की द्रिष्ट इसे सुध्य यूग्म कौन सा है तो यहाँ पर देखे हरिद्रा, हरिद्वार, प्रिष्ट पन्ना, पर्यंक परक, चुल्लीक, चूला तो यहां पर देखे, यहां पर देखे, आपसं B आपका सही उतर है, B में प्रिष्ट जो है तत्सम है, पन्नातदभो का मेल सही है, अन्य सही यूगम जो है हरिद्रा हल्दी हो जाएगा, हरिद्वार नहीं, और इसके अलावा परियंक का पलंग हो जाएगा, और चुल्ली का चूला होगा तो यहाँ पर मेल की द्रिष्टी से सुध्ध जो यूग में है वो है आपसन भी अगला प्रेशन है दोस्तों संस्कृत के वे सब्द जो हिंदी में जियों के तेओं परिवर्तित हो जाते हैं उनको तद्भव कहा जाता है अगला प्रेशन है द्रिष्ट में से कौन तद्भव सब्द है आपको बताना है गरम नरक नरम या तीर्थ तो सही उत्तर है तीर्थ जो है यह आपका तद्भव सब्द है अंगीठी का तद्भव क्या है यह बार वर पर एक शाओं में पूछा गया है तो याद कर लिजेगा अंगीठी का तद्भव रूप दोस्तों यह अगनिष्ठी का होता है आपसंसी आपका सही उत्तर है अगला प्रशन है निम्नखित में से कौन तद्भव सब्द है दिनकर, दिवाकर, प्रभाकर और सूरज तो सूरज यहाँ पर दोस्तों तद्भव रूप है जबकि दिनक दिवाकर और प्रभाकर ये सब ही दोश्टों सूरि के पर्याइवाची हैं अगला प्रश्चन है निम्रिखित में से कौन सा तत्सम सब्द नहीं है आख, नयन, नेत्र और द्रिग तो सही उत्तर है आख जो है ये तद्भो सब्द है जबकि नयन, नेत्र और द्रिग ये आँख के पर्यायवाची है अगला प्रश्ण हैने मिखित सब्दों में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है मृत्तिका, विकार, कपाट या कपूर तो सही उत्तर है कपूर जो है ये तद्भरूप है और इसका तत्सम करपूर होता है और देखिए मृत्तिका का मिट्टी होता है तद्भर, विकार का विगार और कपाट का तद्भरूप की वाड होता है अगला प्रश्ण हैने मिर्खित में से तत्सम सब्द कौन सा है आपको बताना है यहाँ पे आपसे पूछा गया है तत्सम सब्द आपका कौन सा है कान, जीव, मुख और दात तो सही उत्तर है मुख मुख जो है तत्सम है अन्य जो है दोस्तों कान जीव और दात ये सभी तद्भोर सब्द हैं अगला प्रेशन है निम्नखित में से कौन सा तद्भोर सब्द है मधूप मधुकर भ्रमर और भाउरा तो सही उत्तर है भाउरा जो है ये तद्भोर रूप है जबकि मधुप मधुकर और भ्रमर ये भाउरा के परयावाची सब्द है अगला प्रेशन है सिंगार सब्द का तत्सम क्या है तो सही उत्तर है देखे स्रिंगार स्रिंगार में दोस्तों इसमें ये जो आपसं है ये कभी कभी कुछ लोग इसको मान लेते हैं लेकिन ये गलत है आपसं C आपका सही उत्तर हो जाएगा स्रिंगार का जो सही तत्समरूप हो का आपसं C है अगला प्रश्न है देखिए खंडहर का तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर है दोस्तों खंडहर का जो तत्सम रूप हो जाएगा वो खंडग्रिह हो जाएगा याद रखिए खंडग्रिह जो है ये खंडहर का तत्सम रूप है देवर का तत्सम सब्द क्या होता है तो देव का तत्सम द्वीवर होता है आपसन B आपका सही उत्तर है और इसकी अलामा देवर का तत्सम रूप कई बार पूछा गया है तो द्वीवर जो होता है ये देवर का दोस्तों ये तत्सम रूप होता है अगले प्रश्ण में मक्खन का तत्सम रूप आपसे पूछा गया है आप आपसन है माखन, मरक्षण, मशण या मुच्छण, तो सही उत्तर है मरक्षण, आपसन B आपका सही उत्तर हो जाएगा, मक्षण का तत्सम रूप मरक्षण हो जाएगा, अगला प्रश्ण है निम्लखित में से तत्सम सब्द कौन सा है आपको बताना है, आपसन है करोण, तेल पीपल और दिन तो दोस्तों दिन और दिवस तत्सम सब्द हैं करोण कोट पीपल पीपल और तेल तैल क्रम से तदभव तत्सम रूप हैं तो इसमें से सही उत्तर हो जाएगा दिन दिन का दोस्तों दिन और दिवस्क तत्सम सब्द होते हैं करोंड का तत्सम कोट ही होता है पीपल का पिपल और तेल नहीं बलकि तैल सब्द जो होता है वो तत्सम होता है अगला प्रशन है पीपल सब्द का तत्सम रूप क्या है तो अभी अभी आपने पढ़ा है पिपल दो दोस्तों पिपल ये आपका तत्सम रूप है पीपल का अगला प्रश्ण है मिल्खित में से कौन सा एक तत्भो शब्द नहीं है आपको बताना है तुरंत आज धीरज या खरपर तो सही उत्तर है खरपर खरपर क्या है ये तत्सम सब्द है और इसका तत्भो खपड़ा या खपपर होता है तुरंत जो है तत्भो सब्द है और इसका तत्सम त्वरित होता है आज तत्भो सब्द है इसका तत्सम अध्य होता है और धीरज का तत्सम धैरे होता है अगला प्रश्ण है निमलखित तत्सम तद्भाव सब्दों के यूग्म में से काउन सा यूग्म तुरूट पूर है छीर खीर दही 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 दूग्ध दूध घृत घी तो यहाँ पर दोस्तों दही और दही ये यूग्म गलत है क्योंकि दध ही जो होता है तत्सम होता है और उसका तत्भाव रूप दही होता है तो यहाँ पर दध ही हो जाएगा दध ही और दही तब ये सही होगा दही और दही आपका सही नहीं है अगला प्रश्ण है नीचे दिये गए तत्सम तत्भव सब्द युगम में से कौन सा युगम त्रोट पूर है वचन बैन कपाट कपड़ा पुराण पुराना गंभीर गहरा तो दोस्तों कपाट जो होता है ये तत्सम सब्द है और इसका तत्भव किवाड होता है नकी कपड कपड़ा का तत्सम करपट होता है अन्य सब युगम सही है आपसन भी आपका सही युगम नहीं है अगले प्रश्ण पर आते हैं निम्लखेत तत्सम तत्भव सब्दों की युगम में से कौन सा युगम त्रोट पूर्ड है घृत और गी यह सही है उट्र और उूट ये आपका सही नहीं है क्योंकि उष्ट्र होता है तत्सम उट का तो दोस्तों उष्ट्र उट का जो है तत्सम सब्द है उट्र नहीं अगला प्रश्ण है कौन सा सब्द तत्सम नहीं है अगनी घोटक घट और मोती तो सही उत्तर है मोती दोस्तों मोती जो है ये तत्भव सब्द है इसका तत्सम मौक्तिक होता है अगनिका उद्भो आग घोटक का तत्भो घोड़ा और घट का तत्भो घड़ा होता है अगले प्रेशन पर आते हैं आसान सा प्रेशन है पलंग का तत्सम रूप क्या है तो ये है पर्यंग आपसन C आपका सही उत्तर है अगला प्रेशन है फिर पुछा है पलंग का तत्सम रूप परियंक होता है आपसन D आपका सही उत्तर है अगला प्रेश्ण है निम्नखित तत्सम तद्भाव सब्दों की यूग में से कौन सा त्रोटपूर है गोमे गोबर छीर खीर परियंक पटरी और सपतनी सौत तो यहाँ पर देखिए आपसन C आपका सही नहीं है आपसन C जो है परियंक का पटरी नहीं बलकि परियंक का तत्भाव पलंग होता है अन्य यूग में जो हैं वो सही है गोमे गोबर होता है छीर का तदभव खीर होता है और सपतनी का जो तदभव होता है वो सहत होता है अगला प्रश्ण और इस प्रैक्टिसेट का आखरी प्रश्ण है इन में से एक सब्द तदभव है वो सब्द कौन सा है दिन, अंधकार, असकंद या कपास तो इसमें से तद्भव सब्द बताना है तो सही उत्तर है कपास दोस्तों कपास जो है ये तद्भव सब्द है और इसका तद्सम करपास होता है दिन तद्सम सब्द है अंधकार का तद्भव अंधेरा होता है असकंद का जो है तद्भव रूप कंधा होता है तो ये आपने देख लिया महतवपूर्ण तच्सम तद्भव सब्दों का भाग दो जो आपके आगामी बिभिन प्रत्योगी परिक्षाओं जैसे UPPCS मुख्य परिक्षा आरो ए आरो यानि समिक्षा धिकारी सहायक समिक्षा धिकारी के प्रारंभिक और मुख्य परिक्षा लोवर सबारिनेट परिक्षा इसके अलावा अध्यापक पातरता परिक्षा आधि के लिए बहुत ही उपयोगी है आप इन प्रशनों को तयार कर लिजेगा दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा वीडियो को लाइक करें शेयर करें और इस चेनल मागदोशन फार सिविल सर्विसेज को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों नमस्कार ये हमागदोशन फार सिविल सर्विसेज मैं अनुराग्श अधरी दोस्तों आज की वीडियो में प्रस्तुत है सामान हिंदी का महतवपूर्ण खंड हिंदी के महतवपूर्ण ततसम ततभोसब्द जो आपके आगामी परिक्षाओं के लिए बहुत ही उप्योगी और महतवपूर्ण हैं दोस्तों ये वीडियो सभी परिक्षाओं जैसे समिक्षाधिकारी, सहायक समिक्षाधिकारी, इलाहबाद, हाईकोर्ट, आरो, यारो, यूपी, पी, सियस मुख्य परिक्षा और टेट तथा सी, टेट आद के लिए बहुत ही उ उप्योगी तथा महतवपूर्ण है, तो आएए शुरू करते हैं आज का वीडियो, महतवपूर्ण तत्सम तद्भो सब्दों का भाग तीन, दोस्तों देखिए आज का जो पहला प्रशन है, अक्रोट सब्द का तत्सम रूप क्या है, पूछा गया है, आपसन है आपके अ तत्सम अक्छोट होता है, अक्छवाट तत्सम सब्द है और अक्छवाट का तत्भो दोस्तों अखाडा होता है, तो अक्छवाट जो है अखाडा का तत्सम रूप होता है, जबकि अक्रोट का तत्सम अक्छोट है, अगला प्रशन है अकार ये सब्द का तत्भो रूप क् प्रशन है टकसाल का तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर है टकसाल का तत्सम रूप होता है टंकशाला तो याद रखेगा टकसाल टंकशाला इसका तत्सम रूप है अगला प्रशन है इन में से तत्सम रूप कौन सा है देखिए भैंस बारह सच और पाद तो सही उत्तर है दो भैस का तत्सम रूप महिसी होता है बारह का तत्सम द्वादस और सच का तत्सम सत्य होता है अगला प्रशन है दोस्तों गोबर का तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर है गोबर का तत्सम गोमे होता है अगला प्रशन है मा का तत्सम रूप क्या है देखे मात्री मात्री का मात इसमें से आपको बताना है कि मा का तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर है मा का तत्सम रूप मात्री होता है तो दोस्तों आपसन ए आपका सही उत्तर है अगला प्रश्न है मा का तत्सम रूप क्या है माता मात्री का मात्री और अम्मा तो सही उत्तर है दोस्तों मा का तत्सम र और मात्री दोनों होता है पहले उतर प्रदेश लोकसेवा आयोग ने अपने उतर प्रत्रक में इस प्रश्न का उतर C यानि मात्री को माना था जबकि बाद में उच्च नयाले के आदेश के बाद A और C दोनों को सही माना है तो मा का तत्सम रूप माता और मात्री दोनों होता है अगला प्रश्ण है दोस्तों खाट का तत्सम रूप क्या है तो सही उतर है खाट का तत्सम रूप खट्वा होता है खाट का तत्सम खट्वा होता है तो याद रखेगा खाट का तत्सम रूप खटवा है पनही सब्द का तत्सम रूप क्या है दोस्तों पनही सब्द का तत्सम रूप उपान होता है तो याद रखे उपान जो है वो पनही का तत्सम रूप होता है और इसका पाण तत्सम सब्द है यहाँ पर देखे पाण जो है एक तत्सम सब्द है इसका तत्भो पत्त होता है और तामबूल जो है दोस्तों पान का पर्याइवाची है अगला प्रेशन है पान का तद्भो सब्द क्या है तो सही उत्तर है पान का जो है दोस्तों तद्भो सब्द है ये पन्ना और पान दोनों ही पान का तद्भो रूप होता है तो बहुत ही महतपूर है पान का त तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर है पोखर का तत्सम पुसकर होता है अगला प्रशन है दोस्तों यहाँ पर दाहिना का तत्सम रूप क्या होता है तो दाहिना का जो है तत्सम रूप दक्षिड होता है बाया का बाम होता है सुई का तत्सम रूप क्या है अगला प्रशन है आपसन है आपके सूजी, सूई, सूची या सूचक तो सही उत्तर है आपसन सी सूची जो है ये सूई का तत्सम रूप है अगले प्रश्ट पर आते हैं आपसे पूछा गया है हस्त का तदभव रूप क्या है आप जानते हैं हस्त जो है ये तत्सम सब्द है और इसका तद्भव हात होता है हाथी का तद्सम हस्त होता है और दोस्तों यहाँ पर देखिए हस्त का तद्भव हात होता है अगला प्रश्न है अधो लिखित में से कौन सा सब्द तद्सम नहीं है आपको बताना है तसकर, ध्यान, बोध और हात तो हाथ दोस्तों ये आपका तत्सम सब्द नहीं है और देखिए हाथ तत्सम सब्द नहीं है और इसका तत्सम हस्त होता है तसकर, ध्यान और बोध ये सभी तत्सम सब्द है अगला प्रिशन है दोस्तों ससूर सब्द का तत्सम रूप क्या होगा तो सही उत्तर है स्वसूर दोस्तों स्वसूर जो है ये ससूर सब्द का तत्सम रूप होता है अगला प्रश्ण है निम्निखित में सब्दों में से कौन सा एक सब्द तद्भव है कृष्ण, गायक, ससूर या यूथ तो सही उत्तर है ससूर देखिए दोस्तों ससूर सब्द जो है ये तद्भो है इसका तत्सम सब्द स्वासूर होता है कृष्ण सब्द कान या किसन का तत्सम है और गायक सब्द गवया का तत्सम है यूथ सब्द जथा का तत्सम होता है अगला प्रश्ण है इन में से तत्सम सब्द का चैन करिए तत्सम क्या होता है दोस्तों तत्सम सब्द वे होते हैं जो संस्क्रिट से या संस्क्रिट के समान होते हैं या उसी रूप में प्रयोग किये जाते हैं उनको तत्सम और संस्क्रिट से ब्यूत्पन सब्द जो देशज या आम बोलचाल में प्रियुक्त होते हैं उनको तद्भो कहा जाता है तो इसमें से आपको तद्सम सब्द का चैन करना है कान, दिन, बाहर और जमुना तो सही उत्तर है दिन दिन जो है ये तद्सम सब्द है और दिन और दिवस दोनों ही तद्सम सब्द है जबकि कान जो है कान का तद्भो होता है बाहर का जो तद्सम है बाहर है और जमुना का तद्सम रूप यमुना होता है अगला प्रश्ण है दोस्तों एक जो है एक तद्भव सब्द का तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर है एक का जो तत्सम हो जाएगा वो हो जाएगा एक्छु एक्छु जो है ये एक का तत्सम रूप है अगला प्रश्ण है देखिए निमलखित में से तदभव सब्द अटारी का तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर है अटाली का देखिए दोस्तों अटाली का सब्द जो है ये अटारी का तत्सम रूप होता है तो सही उत्तर है अटारी का तत्सम अटाली का होता है सही उत्तर आपसन D हो जाएगा अगले प्रश्ण पर आते हैं दोस्तों निम्लिकी सब्दों में से तद्भव सब्द का चयन कीजिए तद्भव तो वानर बंदर भ्रमर और पवन तो सही उत्तर है बंदर दोस्तों बंदर तद्भव सब्द है और इसका तत्सम वानर होता है भ्रमर सब्द तत्सम है इसका त तदभव हवा होता है अगला प्रश्न है दोस्तों इन में से तदभव सब्द कौन सा है वानर बंदर पवन और पर्यंग तो सही उत्तर है बंदर जो है ये तदभव है जबकि वानर पवन और पर्यंग ये तत्सम सब्द हैं अगला प्रश्न है दोस्तों तदभव से तत्सम बने सही सब्द युग्म को चिन्हित करना है आपको देखिए यहाँ पर हत्ता हात रत्ता रात पत्ता पत्र और नक्चा नाच तो सही उत्तर है दोस्तों यहाँ पर देखिए तद्भो से तत्सम जो सही युग में है वो है पत्ता का तत्सम पत्र होता है यही सब्द युग् बलकि हस्त होता है रात का तत्सम रात्री होता है और नाच का जो तत्सम है वो नृत्य होता है अगला प्रश्ण है आखर सब्द का तत्सम रूप कौन सा है आपको बताना है अक्छ अच्छर अंब या अध्य तो सही उतर है अक्छर दोस्तों अक्छर जो है वो आखर सब्द क तत्सम रूप है, अगला प्रश्ण है निल्मखी सब्दों में से तत्सम शब्द कौन सा है, उच, अकाज, अणी या सिख, तो सही उत्तर है उच, उच देखे तत्सम रूप है और इसका तत्भव ऊंचा होता है, अकाज, अनी और सिख, जो है ये तत्भव सब्द हैं, अकार्य होता है अनी का आणी और सिख का शिस्य होता है तत्सम रोग अगला प्रश्ण है उनकी सब्दों में से तदभव सब्द कौन सा है इसमें देखिए दक्छिड खट्वा खरजूर और घडा तो सही उत्तर है तदभव सब्द जो है वो घडा है और इसका तत्सम क्या हो अगला प्रश्ण है तत्भव से तत्सम बने सही सब्द युग्म को चिन्हित कीजिये कान का कर्ड होट होस्ट आँख अच्छ या नाक नासिका तो सही उत्तर है आप संडगी आपका सही उत्तर है दोस्तों नाक का जो तत्सम और तत्भव तत्सम ये नासिका हो जाएगा ये आपका सही है कान का काड होता है ओठ का ओष्ट होता है और आँख का तत्सम अक्छी होता है अगला प्रशन है दोस्तों ओष्ठ निम्लखित में से किसका तत्सम सब्द है तो सही उत्तर है ओष्ठ जो है ये ओठ का तत्सम रूप है तो सही उत्तर आपसंद C हो जाएगा अगला प्रशन है दोस्तों ओठ जो है ये किस स्रेडी का सब्द है आपको बताना है तद्भव, तद्सम, देशर्ज या विदेशर्ज, तो सही उत्तर है तद्भव, ओठ जो है ये तद्भव स्रेडी का सब्द है अगला प्रश्न है तद्सम से तद्भव रूप में सही सब्द युग्म की पहचान कीजिए कश्ची कुछ, लाक्ष, लाक, सर्प, सांप, छेत्रित, खेती, तो सही उत्तर है सी जो है सर्प का तद्भव सांप होता है यही केवल सही सुमेलित है जबकि किंचित का कुछ होता है लक्ष का लाक और छेत्री का तद्भव खेती होता है अगला प्रेशन है दोस्तों धरती सब्द का तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर है धरती का तत्सम धरित्री होता है बहुत ही महत्पूर है धरती का तत्सम रूप धरित्री होता है दोस्तों और धरणी धरा पिर्थवी का पर्यायवाची है जबकि धातरी तत्सम सब्द है जिसका तद्भो दाई होता है अगला प्रश्न है डंडा सब्द का तत्सम सब्द क्या है तो सही उतर है डंडा का तत्सम दंड होता है लाठी, दंभ और द्रश्टा से इसका कोई संबंध नहीं है अगला प्रश्न है पत्थर सब्द का तत्सम सब्द क्या है तो पत्थर का तत्सम प्रस्तर होता है याद रखिए आपसन भी आपका सही है पाहन तद्भो सब्द है और इसका तत्सम पासाण होता है पहाड परवत का पर्यायवाची है लेकिन पत्थर का दोस्तों तत्सम पासाण नहीं बलकि प्रस्तर होता है अगला प्रश्ण है का तत्सम मधूक होता है और मधूप तथा मधूकर भावरा को कहते हैं भावरा का तत्सम रूप भ्रमर होता है अगला प्रश्न है सियार का तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर है स्रिंगार स्रिंगाल दोस्तों स्रिंगाल जो है ये सियार का तत्सम रूप होता है स्रिंगार तत्सम सब्द है इसका तत्भव सिंगार होता है और श्यालक तत्सम सब्द है इसका तत्भव साला होता है तो साला का तत्सम श्यालक है अगला प्रश्ण है दोस्तों लंगोट का तत्सम सब्द क्या है तो सही उत्तर है लंगोट का तत्सम लिंग पट होता है आपसंसी आपक सही उत्तर है अगले प्रश्ट पर आते हैं दोस्तों भतीजा का तत्सम सब्द कौन सा है भ्रमर भ्रात्रिज्य भ्राता या भ्रात्रिज्य तो सही उत्तर है भतीजा का तत्सम भ्रात्रिज्य होता है जबकि भावरा का तत्सम भ्रमर होता है भाई का तत्सम सब्द भ्राता ह और भतीजी का भ्रात्रिज्या होता है अगला प्रश्ण है इनमें से सौत का तत्सम रूप कौन सा है सौतन, सौतर्न, सपत्नी या सहपत्नी तो सही उत्तर है सपत्नी दोस्तों सौत का तत्सम रूप सपत्नी होता है आफसन सी आपका सही उत्तर है अगले प्रेश्ट पर आते हैं निम्लिकित सब्दों में कौन सा सब्द तत्सम है आपको बताना है सौत, सपत्नी, बहन और भाभी तो सही उत्तर है दोस्तों तत्सम सब्द आपका सपत्नी है देखिए इसका जो तद्भव होता है वो सौत होता है अगला प्रेश्ट है इन में से जेष्ट का तद्भव रूप कौन सा है जुगत, जाड़ा, बड़ा और जेट तो सही उत्तर है जेट दोस्तों जेट सब्द जो है वो जेष्ट का तद्भव रूप होता है जाड़े का जाड़ा, बरिष्ट का बड़ा और युक्ति का जुगती होता है अगला प्रश्न है दोस्तों निम्नकी सब्दों में से कौन सा तद्भो सब्द है देखिए बहरा, वत्स, ताप और गंभीर तो सही उत्तर है बहरा जो बहरा सब्द है ये दोस्तों तद्भो सब्द है वत्स तद्सम है इसका तद्भो बच्चा होता है इसी प्रकार ताप जो है ताप सब्द तद्सम है इसका तद्भो ताव होता है और तद्सम सब्द गंभीर का तद्भो गहरा होता है बहरा दोस्तों ये तद्भो सब्द है इसका तत्सम बधिर होता है अगला प्रश्ण है निमलखित दिये गए सब्दों में से कौन सा तत्सम सब्द है सपना, सयाना, ओस और यग्यमान तो सही उत्तर है यग्यमान ये गिमान आपका तत्सम सब्द है जिसका उद्भव या तत्भव जज्मान होता है अथ्वा जिज्मान होता है तत्भव सब्द सपना का तत्सम सवपन होता है सयाना का संग्यान होता है और ओस का तत्सम अवश्याय होता है अगला प्रश्ण है निम्लखित में से धूम्र का तद्भव सब्द कौन सा है तो सही उत्तर है धूआ दोस्तों धूम्र तद्सम सब्द है इसका तद्भव धूआ होता है और जुवा का तदसम सब्द होता है द्यूत भावरा का भ्रह्मर और मक्छी का तदभव या तदसम रूप है अगला प्रष्ण है निमिर्खत में से कौन सा सब्द तदसम नहीं है अमिय मनुस्य अस्तम्भ या गमन तो सही उत्तर है अमिय दोस्तों अमिय जो है ये तदभव सब्द है इसका तदसम अमरित होता है बहुत ही महत्पोड है अमिय तदभव सब्द है इसका तदसम अमरित होता है मनुस्य अस्तंभ और गमन जो है ये तदसम सब्द है मनुस्य का जो तदभव होता है मानस है अस्तंभ का खंभा और गमन क का तद्भाव गौना होता है अगला प्रश्ण है दोस्तों कोष्ठ का तद्भाव सब्द क्या है काठ केवट कुछ और कमरा तो सही उत्तर है दोस्तों कोष्ठ का तद्भाव कमरा होता है आपसन D आपका सही उत्तर हो जाएगा काठ का तत्सम रूप जो है वो काश्ठ हो जा अगला प्रश्ण है निम्लखित में से पीठ का तत्सम सब्द कौन सा है आपसान है प्रतिवेश, प्रस्वेद, प्रिष्ट या पुसकर तो सही उत्तर है पीठ का तत्सम प्रिष्ट होता है तो याद रखिएगा पीठ का तत्सम सब्द प्रिष्ट होता है जबकि प्रतिवे सब्दों में से तत्सम सब्द कौन सा नहीं है देखे कार्य युक्ति चक और स्रिंगार तो सही उत्तर है चक जो है दोस्तों ये तद्भव सब्द है इसका तत्सम चच्छु होता है कार्य युक्ति और स्रिंगार तत्सम सब्द है कार्य का तद्भव कारज युक्ति का और स्रिंगार का सिंगार होता है अगले प्रश्ण पर आते हैं दोस्तों प्रश्ण है कि निम्लखी सब्दों में से तद्भव सब्द कौन सा है बिसरना उपानह गुंजा या कुंठन तो सही उत्तर है बिसरना दोस्तों बिसरना तद्भव सब्द है इसका तत्सम बिस्मृत इंगले प्रस्ट पर आते हैं दोस्तों ये है निमलखित दिये गए सब्दों में से तत्सम सब्द कौन सा है कुंजी नहना नहर या सष्ट तो सही उत्तर है दोस्तों तत्सम सब्द जो है वो शष्ट है और कुंजी का तत्सम कुंजी का होता है नहना का तत्सम नखहरन होता है और नहर का तत्सम ग्यातिग्रि होता है तो इसमें से खश्ट सब्द जो है ये तत्सम है इसका तत्भव छ खठवा होता है अगला प्रेश्ण और इस प्रैक्टिसेट का जो आखरी प्रेश्ण है दोस्तूं तो इसमें दिया गया है असकन्द का तद्भो सब्द निमलखित में से कौन सा है आपसन है आपके स्तंभ, अभ्यंतर, कंधा और चौपाया तो सही उत्तर है असकन्द का तद तद्भो सब्द दोस्तों कंधा हो जाएगा तो ये था आज का प्रैक्टिस सेट हिंदी के महत्वपूर तत्सम तद्भो सब्दों का भागतीन जो आपके आगामी विभिन परिक्षाओं जैसे आरो ए आरो परिक्षा लोवर सबार्डिनेट इसके अलामा टेट सूपर टेट और दोस्तों इलाहबाद हाई कोड द्वारा आजोजित आरो ए आरो यानि समिक्षा धिकारी सहायक समिक्षा धिकारी के लिए ये प्रैक्टिस सेट बहुत ही उप्योगी है आप इन प्रशनों को तयार कर लीजेगा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बाक्स में दोस्तों आज की वीडियो में प्रस्तुत है उत्तर प्रदेश लोकसेवा आयोग द्वारा आयोजित आरो ए आरो यानि समिक्षा धिकारी सहायक समिक्षा धिकारी परिक्षा के लिए सामान हिंदे के अंतरगत महत्तपूर्ण तत्सम तद्भो सब्द दोस्तों ये वीडिय मुख्य परिक्षा, हाई कोट आरो यारो, लोवर पीसियस और अध्यापक पातरता परिक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है तो आएए शुरू करते हैं आज का वीडियो महत्पूर तत्सम तद्भो सब्दों का भाग चार दोस्तों आज के वीडियो हम सुरू करेंगे इसमें देखेए प्रश्न है आपसे पूछा गया है निम्नलिखित सब्दों में से तत्सम सब्द कौन सा है आपसन है आपके पत्थर, साचा, रीस और पासाण, तो सही उत्तर है आपसन डी दोस्तों पासार सब्द जो है ये तत्सम सब्द है और इसका तदभव पाहन होता है पत्थर तदभव सब्द है पत्थर का तत्सम सब्द प्रस्तर होता है और साचा का तत्सम सब्द सचक और रीश का तत्सम सब्द इर्श्या होता है अगला प्रशन है दोस्तों निमलखित में से बुभुच्छा सब्द का तदभव कौन सा है आपसन है अंगोच्छा, भूख, बिछोह या छिलका तो सही उत्तर है भूख दोस्तों बुभुच्छा तदसम सब्द है इसका तदभव रूप भूख होता है और अंगोच्छा का तदसम जो है वो अंगप्रोच्छा होता है बिछोह का बिछोब होता है और छिलका का शकल होता है अगला प्रशना ये देखते हैं निमलखित सब्दों में से तदसम सब्द कौन सा है आपको बताना है अपसन है आपके मृत्ति का वाग, रैन और छाजन तो सही उत्तर है मृत्ति का दोस्तों मृत्ति का जो है ये तत्सम सब्द है इसका तद्भो मिट्टी होता है वाग का तत्सम सब्द होता है वलगा, रैन का रजनी और छाजन का छादन होता है अगला प्रश्ण है निम्खित में से तद्भव सब्द कौन सा है तद्भव सब्द दोस्तों आम बोल चाल या हिंदी के जो सामान सब्द है उनको कहा जाता है तद्भव यानि ये संस्कृत से उत्पन होता है दोस्तों इसमें आपसन है आपके कटाह अवर रिक्त और कडवा इसमें से तद्भव सब्द कौन सा है तो सही उत्तर है कडवा दोस्तों कडवा सब्द जो है देखिए ये जो है तद्भव सब्द है इसका तत्सम रूप कटू होता है कटाह का तत्सम कडाह होता है अवर का ओर होता है और दोस्तों देखिए रिक्त का रीता होता है रिक्त जो है देखिए इसमें कटाह जो है कटाह सब्द जो है ये तत्सम सब्द होता है इसका तत्भो कडाह होता है अवर तत्सम है इसका जो तद्वो होता है और रिक्त का तद्वो रीता होता है अगले प्रश्ण पर आते हैं लिम्खित में से कड़वा का तत्सम रूप कौन सा है आपको बताना है तो सही उत्तर है कड़वा का तत्सम कटू होता है कड़वा का तत्सम रूप कटू है अगला प्रशन है लमखित में से गेहूं का तत्सम सब्द कौन सा होता है तो गेहूं दोस्तों गोधूम जो है गोधूम सब्द ये गेहूं का तत्सम रूप होता है तो याद रखिए दोस्तों गेहूं का तत्सम रूप होता है आपका गोधूम होता है तो सही उत्तर आपसन भी हो जाएगा अगला प्रश्ण फिर से पूछा गया है गेहूं का तत्सम रूप क्या है तो सही उत्तर है गोधूम है देखे, यहाँ पर यह जो गोधूम दिया है, यह वर्तनी इसकी स्पेलिंग गलत है, गोधूम सब्द गेहुं का तत्सम है, अगला प्रश्ण है निर्मिकित में से कौन सा सब्द तत्सम है आपको बताना है, नेह, तपसी, निम्ब या दाख, तो सही उतर है निम्ब, यह तद्भव रूप है, नेह का तत्सम शनेह होता है, तपसी का तपस्वी और दाख का द्राक्षा तत्सम सब्द होता है, अगला प्रश्ण है दोस्तों निम्लिकित सब्दों में से तद्भव सब्द कौन सा है, देखिए कंकर, कृष्ण, सिक्छा या दही, तो सही उतर ह दही जो है, यह तद्भव सब्द है, इसका तत्सम दधी होता है, अगला प्रश्ण है दोस्तों निम्लिकित सब्दों में से तत्सम सब्द कौन सा है, छेत्र, भादो, कटहरा या हुलास, तो सही उतर है छेत्र, छेत्र जो है आपका तत्सम सब्द है, इसका तद्भव खे अगले प्रश्ट पर आते हैं दोस्तों निमलखित में से तदभो सब्द कौन सा है देखिए अक्छर, गोस्वामी, आसु और यमुना तो सही उत्तर है आसु आसु जो है ये तद्सम नहीं बलकि तद्भो सब्द है इसका तद्सम अस्र होता है अक्छर, गोस्वामी और दोस दोस्तों निमलखित सब्दों में से तद्भो सब्द कौन सा है तो तद्भो सब्द जो सामान हिंदी में है या संस्कृत निष्ट नहीं है देखिए बधिर, परगट, अमरित और जीन्ड तो सही उत्तर है परगट जो है ये तद्भो है बधिर, अमरित और जीन्ड जो है दोस्तों ये आपके तत्सम रूप है अगला प्रश्ण है निखिस सब्दों में से तत्सम सब्द कौन सा है तो तत्सम यानि संस्गृत के समान तो सही उत्तर है दोस्तों कृष्ण देखिए कृष्ण जो है ये तत्सम सब्द है इसका तदभव काना होता है ओजह का तत्सम अगला प्रश्ण है नीचे दिये गए सब्दों में से तदभव सब्द कौन सा है आपको बताना है मौत पाशाण पुसकर या छेत्र तो मौत दोस्तों ये तदभव है इसका तदसम रित्ध होता है याद रखेगा अगला प्रश्ण है तदभव से तदसम बने सही सद्ध युग्म को चिन्हित कीजिए सूई सूईया दोस्तों ये देखिए सूई सूईया ये गलत है गवाल गवाल सही नहीं है गवार ग्रामीड ये आपका सही है आँख अक्छी ये भी गलत है तो सही उत्तर क्या हो आपसंसी गवार जो है तदभव है इसका तदसम ग्रामीड होता है दोस्तों देखिए सूई का सूची का होता है गवाल का गोपाल होता है और आँख का तदसम अक्छी होता है अगला प्रश्ण है दोस्तों अचरज का तदसम रूप क्या है तो सही उत्तर है आश्यरे अच इस्प्रिहा और लिपसा ये सभी सब्द इक्छा के पर्यायवाची सब्द हैं अगला प्रश्ण है निमलखित सब्दों में से चौथा का तत्सम रूप कौन सा है तो सही उत्तर है चौथा का तत्सम चतूर्थ होता है तो चतुस्पद, चतुस्क और चतुस्काठ के तदभो जो है चतुस्पद का तदभो चौपाया चतुस्क का चोक और चतुस्काठ का चौकट होता है तदभो अगला प्रश्ण है निम्लखित में से आँख का तत्सम रूप कौन सा है तो सही उत्तर है आँख का तत्सम रूप अच्छी होता है अगला प्रश्ण है निम्लखित सब्दों में से तदभो सब्द कौन सा है बच्चा, सब्द, कास या रोम तो सही उत्तर है बच्चा दोस्तों बच्चा जो है ये तद्भो सब्द है इसका तद्भो सब्द है इसका तद्भो वत्स होता है शब्द का तद्भो सब्द, रोम का रोवा और कास तद्सम है इसका तद्भो खासी होता है अगला प्रश्ण है निम्खे सब्दों में से तत्सम सब्द को पहचानिए कई, जब, भक्त या मोर तो सही उत्तर है दोस्तों भक्त जो है ये तत्सम है कई, जब और मोर ये तत्भो सब्द है कई का जो तत्सम होता है वो यदा कई का जो है तत्सम कती जब का यदा और मोर का तत्सम मयूर होता है अब आये देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न भक्त का तद्भो रूप क्या होगा तो सही उत्तर है भक्त तत्सम सब्द है इसका तद्भो रूप भगत होता है स्रद्धा प्रेम और स्रद्धा दोस्तों देखे श्रद्धा जो है ये तत्सम स्रब्द है प्रेम और देखे भाप जो है तद्भव सब्द है इसका तत्सम क्या होता है वाश्प अगले प्रिश्ण पर आते हैं दोस्तों यहाँ पर देखिए तदभव से तत्सम बने सही सब्द युग्म को पहचानिये गाउं ग्रामीड ये सही नहीं है आम का आमर सही है जड का जड़ ये भी नहीं सही है जो का यह ये भी नहीं सही है तो दोस्तों आम जो है तदभो है इसका तदसम आमर होता है और देखिए गाउं का ग्राम होता है जड़ का जटा होता है और जो का यह होता है अगला प्रश्न है दोस्तों गाठ का तदसम रूप कौन सा है आपको बताना है देखिए सही उत्तर है गाठ का तदसम रूप गरंत ही होता है और गठी सब्द गाठ का परयावाची है गठर सब्द धेर को बाधने के संदर में प्रियुक्त होता है और अंगुष्ट सब्द जो है ये अंगुठा का तदसम रूप होता है अगला प्रश्न है नेमलखी सब्दों में से तदसम सब्द कौन सा है देवर, जेठ, भतीजा या पुत्रवधू तो सही उत्तर है पुत्रवधू ये आपका तदसम सब्द है और इसका तदभव क्या होता है पतुहू दोस्त प्रश्न है नेमलखी सब्दों में से तदभव सब्द चिन्हित करिये गोसाई, जाड़, संतापन और विक्छोब तो सही उत्तर है गोसाई दोस्तों गोसाई तदभव सब्द है इसका तदसम गोस्वामी होता है जाड़ तदसम सब्द है इसका तदभव जाड़ा होता है संतापन और विक्छोब तत्सम सब्द है और संतापन का जो तद्भो है वो सताना है विक्छोब का तत्भो विछो होता है अगला प्रश्ण है निम्निखित सब्दों में से कंगन का तत्सम रूप कौन सा है कंगन का तद्भो रूप दोस्तों कंगन तद्भो है इसका तद्सम कंकड होता है देखिए कंकड कंकड जो है वो कंगन का तद्भो रूप है कंकती कंट फिकल तद्सम सब्द है कंकती का जो तद्भो है कंगी याद रखिएगा कंगी का तद्सम कंकती होता है और कंट की फल क कंट की फल जो है ये कटहल का तत्सम रूप होता है कंसार क्रिष्ण का परयावाची है कंस के अर यानी क्रिष्ण अगला प्रिष्ण है तत्भव से तत्सम बने सही सब्द युग्म को चिन्हित कीजिए धूआ धूम्र और ये गलत है क्योंकि वर्तनी इसकी गलत है चक का चक्ष ये भी गलत है भभूत का विभूती सही है नेह का सनेह ये भी गलत है दोस्तों इसमें आपसं C आपका सही है और देखिए धूआ का धूम्र होता है धूम नहीं चक का चक्ष होता है और नेह का सनेह होता है अगला प्रश्ण है निम्खित सब्दों में से तदभव सब्द कौन सा है आग, अवर, वन्ष या मन्थज तो सही उत्तर है आग दोस्तों आग जो है ये तदभव सब्द है इसका तदसम अग नहीं होता है आवर, वंस और मन्थज जो है ये तत्सम रूप होते हैं आवर का तद्भव ओर है वंस का बंस है और मन्थज का मक्खन होता है तद्भव अगला प्रश्ण है निम्खित में से तत्सम सब्द का चैन कीजिए पोथी, अंगीठी, अगहन या मयूर तो सही उत्तर है मयूर जो है ये तत्सम सब्द है पोथी तत्भव सब्द है पोथी का जो तत्सम होता है पुस्तक अंगीठी का तत्सम अगनिष्टिका और अगहन का तत्सम अग्रहायन होता है अगला प्रश्ण है दोस्तों निम्लखित में से तद्भो तत्सम का कौन सा युग्म सही है तो देखे चिडिया चटर्क सही नहीं है पोथी पुस्तक सही है मौसी मातरिजा सही नहीं है तुम तुश्मेओ ये भी नहीं सही है दोस्तों देखे पोथी का जो तत्सम है वो पुस्तक होता है चिडिया का तत्सम चटक होता है मौसी का मात्रि स्वसा होता है और तुम का तुसमे होता है अगला प्रश्ण है निर्मकिस में से तदभव तत्सम का कौन सा शब्द यूग्म सही है तो देखिए चाउथा चतूर्थ ये आपका सही है 31 का जो तत्सम होता है दोस्तों एक त्रिनसत होता है न की एक त्रिनसत 68 का जो है वो अश्ठा जश्टी होता है अश्ठा जश्टी ये होता है 68 का और इतना का जो होता है इयत होता है न की इयत तो ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा, आपसन ए आपका सही उत्तर है अगला प्रश्ण है निम्खी सब्दों में से तद्भो सब्द का चैन कीजिए आशीस, केस, कारे और ताप, तो सही उत्तर है केस केश जो है तद्भो सब्द है इसका तद्भो केश होता है आशीश कारे और ताप तद्भो ताव होता है अगला प्रशन है निम्खे सब्दों में से तद्भो कौन सा है जथा तपसी थोड़ा या अगनी तो अगनी जो है दोस्तों ये देखिए अगनी आपका तद्भो सब् तपसी का तत्सम तपस्वी थोड़ा का स्तोक होता है स्तोक देखें और स्तोक जो है ये थोड़ा का तत्सम होता है अगला प्रश्ण है निम्लखित में से आकाश का तद्भव रूप कौन सा है आस्मान, अंबर, अस्मान या नभ तो सही उतर है आकाश जो है ये तद्सम रूप है और इसका तद्भव आसमान होता है अगला प्रश्ण है नेमलखिस सब्द युग्मों में से तद्भव तद्सम के सर्वोत्तम सब्द युग्म का चैन कीजिए देखिए आज का अर्ची गलत है आज का अर्दे ये भी गलत है घर का ग्री ये आपका सही है देखिए साचा का संचा की ये भी गलत है तो सही उत्तर है घर तद्भो है इसका तद्सम ग्रे होता है और देखे दोस्तों आज का अध्य होता है आज का अर्ची होता है और साचा का सच्चक होता है अगला प्रशन है निम्रखिस सब्द युग्मों में से तद्भो तद्सम का सर्वोत्तम सब्द युग्म कौन है तो ये है दोस्तों देखे जीव का जीवा इसके अलावा उगना का उदात नहीं होता है बलकि उगना का उदगात होता है इसके अलावा लोहार का लोहकार और स अगला प्रश्ण है आसु का तत्सम रूप कौन सा है तो आप जानते हैं अस्रु जो है ये आसु का तत्सम रूप है अगला प्रश्ण है निम्नखित में से तत्भव तत्सम का सही सब्द युगम कौन सा है ये देखिए दोस्तों पूराना का पूराण ये सही है बिसरना का भुलाव नहीं वलकि विसरना का बिस्मरिती होता है तत्सम, गेहूं का तत्सम गोधूम है और पनही का तत्सम जो है वो उपान होता है, अगला प्रश्ण है निलुके सब्दों में से तत्सम सब्द कौन सा है आपको बताना है, दुग्ध, एक, दही और खीर, तो सही उत्तर है दुग्ध, दुग्ध जो है ये तत्सम सब्द है, एक, तद्भो है इसका तत्सम एक्छु होता है, दही का तत्सम सब्द दधी होता है, और खीर का खीर होता है, अगला प्रश्ण है निलुके से तत्भो तत्सम का शुद्धतम सब्द युग्म कौन सा है, तो देखिए यहाँ पर देखे फूल का तत्सम पुश्प होता है यह आपका सही सुमेलित है अंधा का तत्सम अंध होता है पसीना का प्रस्वेद होता है और चबाना का चर्वण होता है चर्वण जो है वो चबाना का तत्सम रूप है अगला प्रश्ण है दोस्तों देखे बहुत ये आपका सही है दूलहा का दुल्लह नहीं बलकि दुर्वलव होता है दूलहा का और अनंत का जो है अनत का अन्यत्र होता है और अग्रणी का जोस्तो अगारी का अग्रवर्ती होता है तो बहुत ही महतपूर ये देखिए UPAPO Specialments 1997 में ये कठिन प्रश्न है और देखिए दोस् रूप होता है अगला प्रश्न है निम्लखित में से कौन सा सब्द तदभो है आपको बताना है देखिए सपत्नी रिक्त वलगा और सकर तो सही उत्तर है दोस्तों सकर सब्द जो है ये आपका तदभो है इसका तदसम क्या होता है सकर का तदसम जो है ये सरकरा होता है सरकरा जो है ये खेत का तत्सम रूप है खेत तद्भो है सियार का तत्सम स्रिंगाल होता है और कचहरी का जो तत्सम है वो कृत्य ग्री होता है अगला प्रश्ण है रिम्रकित में से गीध का तत्सम रूप कौन है तो ग्रिद्र ग्रिद्र जो दोस्तों ये गीध का तद्वो तद्सम रूप होता है गर्दव गरंथ और गंध के तद्वो गर्दव का तद्वो गधा गरंथी का गाठ और गंध का तद्वो महक होता है अगला सब्द है देखिए परस परस शब्द का तद्सम रूप क्या है तो सही उत्तर है परस का जो तत्सम रूप है शपरस होता है और परसूं का परसूं होता है साप का तत्सम सर्प होता है और पासाण का तत्सम जो है ये तत्सम रूप है तो ये आपका सही उत्तर हो जाएगा चाक सब्द का तत्सम रूप क्या है आपको बताना है तो सही उत्तर है चाक का तत्सम चक्र होता है अगला प्रश्ण है दोस्तों घोडा सब्द का तत्सम रूप क्या है तो घोडा का तत्सम घोटक होता है और अश्व घोडा का परयावाची और घट घडा का तत्सम रूप है ताबा सब्ड का तत्सम रूप क्या है? therefore, सही उत्तर है ताम्र ताम्र जो है दोस्तों यह ताबा का तत्सम रूप है अगला प्रश्ण है निम्निकित में से तदभव तत्सम का सही सब्द युगम कौन सा है देखिए इसमें देखिए अक्खर का अच्छर नहीं होता है नेह का सनेह होता है ये सही है भूख का विभुच्छा सही नहीं है तोद का तुंद्र जो है ये सही नहीं है देखिए दोस भूख का बुभुच्छा होता है, तूंद का जो तत्सम रूप होता है, वो है तूंद, अगला प्रश्ण है दोस्तों, तदभव तत्सम का सब्द युग्म कौन सा सही है, गाय का गो जो है, गाय का जो तत्सम है वो गो होता है, सही है, कौन का तत्सम का पुनह होता है, तदभो सब्द कौन सा है आपको बताना है इसमें देखिए आशीस, दरसन, आश्रे या उद्घाटन तो सही उत्तर है दर्शन जो है ये दर्शन तद्भो सब्द है इसका तद्जम दर्शन होता है इसके अलामा दोस्तों आशिस, आस्रय और उद्गाटन ये आपके तद्जम रूप है आपसे पूछा गया है अगले प्रश्ण में किनिमलखे सब्दों में से तत्सम सब्द कौन सा है सुहाग, भाभी, रीस या मनुष्य तो सही उतर है मनुष्य जो है आपका ये तत्सम रूप है सुहाग का जो तत्सम होता है सौभाग्य है भाभी भरात्रि भार्या है और रीश का इर्षया होता है अगला प्रश्ण है तदभव से तदसंबने सही सब्द युग्म को चिन्हित कीजे तो देखे पुरुसारत का पुरुसारत होता है भतीजा भतीजा का भारतज्य नहीं बलकि भ्रात्रिज्य होता है भतीजा का और घी का घृत नहीं घृत होता है और गोद का क्रोड होता है तो देखिए इसमें सही सब्द युग्म आपसन ए हो जाएगा अन्य सही नहीं है अगला प्रशन है तदभो से तत्सम बने सही शब्द युग्म को चिन्हित कीजिए खटिया खट्वा दोपट्टा दुविपट्ट तीरत तीर्थ सरजोना का सज्जापन तो दोस्तों यहां पर देखिए तीरत और तीर्थ ये सही तदभो तत्सम सब्द हैं दोस्तों खाट का खट्वा होता है दुपट्टा का दुविपट्ट होता है और सजाना का सज्जापन होता है अगला प्रशन है निम्लखित में से कौन सा शब्द का तदभो रूप है तो शब्द का तदभो रूप सबद होता है दोस्तों याद रखिएगा अगला प्रशन है निम्लखित ये गर्दव होता है अगला प्रश्ण है निम्निके सब्दों में से तत्सम सब्द कौन सा है खीर अमिय कोख या नासिका तो सही उत्तर है नासिका जो है ये तत्सम सब्द है इसका तत्भो नाक होता है खीर का तत्सम छीर होता है अमिय का तत्सम अम्रित और कोख का तत्सम तो ये है अंग प्राउक्छा दोस्तों अंगोच्छा का तत्सम रोप अंग प्राउक्छा होता है अगनिष्टिका का तदभव अंगीठी है अंगरखा तदभव है इसका जो तत्सम सब्द होता है वो अंगरख्छक होता है अगला प्रेश्ण है दोस्तों तदभव से तत्स गोटक होता है ये आपका सही है सत्तु का सक्तु होता है सत्तु का जो है वो सक्तु होता है लवंग का लवंग और गेंद का कंदुक अगला प्रश्ण है और इस वीडियो का आखरी प्रश्ण है दोस्तों तत्सम से तद्भव बने सही शब्द युग में को चिन्हित कीजिए वत्स बच्छडा, वत्स बालक, सबद, शबद, सबद, गोधूल, गेहूं तो सही सब्द यूग में है दोस्तों यहाँ पर देखिए वत्स बच्छडा, वत्स जो है यह बच्छडा, वत्स का जो है बच्चा होता है वत्स का तत्सम बच्चा होता है शबद का सब्द होता है गोधूम का गेहू होता है तो सही सब्द यूग में है वत्स का जो है वो बालक होता है या बच्चा होता है तो यहाँ पर वत्स का दोस्तूं देखिए बच्चा होता है बालक नहीं वत्स का एक जो तत्सम होता है वो बच़डा भी होता है तो ये था आज का practice set इसमें आपने देखा RO-RO यानि समिक्षा धिकारी सहायक समिक्षा धिकारी परिक्षा के लिए सामान हिंदी के अंतरगत महतपूर हिंदी के तत्सम तद्भोसब्द और उनसे बने हुए प्रश्ण जो आपके आगामी परिक्षाओं के लिए बहुत ही उप्योगी है आप इन प्रश्णों को तैयार कर लिजेगा ताकि आगामी परिक्षाओं में यदि ये प्रश्ण पूछे जाते हैं तो आप इनको सही सही अटेंट कर सकें वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा वीडियो को लाइक करें शेर करें और इस चैनल मार्ग दोशन फार सिविल सर्विसेज को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों नमस्कार